दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि S B I A T M card को ब्लॉक कैसे करें। दोस्तों, अगर आपका भी S B I A T M card खो गया है या चोरी हो गया है या आपने अपने atm card को कहीं रख के भूल गए हैं, तो आपको इस सिचुएशन में अपने atm card को तुरंत ब्लॉक कर देना चाहिए, क्योंकि अगर आपका atm card किसी गलत आदमी के हाथ में लग जाता है तो आपके atm card का गलत इस्तेमाल भी कर सकता है वो आदमी। तो आपको अपने atm card को तुरंत ब्लॉक कर देना है। मैं आपको इस वीडियो में यही बताऊंगा कि अपने atm card को कैसे ब्लॉक करें घर बैठे अपने मोबाइल से। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि आपको इस चैनल पे बैंकिंग से रिलेटेड, पेटीएम से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस देखने को मिलने वाली हैं। तो चलिए दोस्तों, आपको बता देते हैं कैसे अपने S B I A T M card को ब्लॉक करना है। तो दोस्तों, S B I A T M card को ब्लॉक करने के दो रिक्वायरमेंट हैं। पहला, आपका मोबाइल नंबर आपके बैंक में लिंक होना चाहिए। दूसरा, आपका मोबाइल नंबर जो लिंक है उसमें एसएमएस अलर्ट चालू होना चाहिए। अगर आपका एसएमएस अलर्ट चालू नहीं है तो आपको एसएमएस अलर्ट चालू कर लेना है। अगर आपको चालू करना नहीं आता तो मैंने उसके लिए अलग से वीडियो बना रखी है, उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। आपको एसएमएस अलर्ट चालू करने के लिए कुछ करना नहीं है, थोड़ा सा प्रोसेस है, आपको वो वीडियो देख के अपना एसएमएस अलर्ट चालू कर लेना। जब आपका एसएमएस अलर्ट चालू हो जाएगा उसके बाद आप अपने atm card को ब्लॉक कर सकते हैं। तो चलिए आपको बता देते हैं कैसे अपने atm card को ब्लॉक करना है। atm card को ब्लॉक करने के लिए आपको जाना है अपने मोबाइल के मैसेज बॉक्स में। मैसेज बॉक्स में जाने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है ब्लॉक। आपको बड़े अक्षरों में लिखना है ब्लॉक। लिखने के बाद आपको यहाँ पे स्पेस दे देना है। स्पेस देने के बाद आपको अपने atm card के लास्ट के फोर डिजिट डाल देने हैं। जैसे मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पे चार अक्षर डाल रहा हूँ, ऐसे करके आपको लिखना है ब्लॉक बड़े अक्षरों में, फिर स्पेस दे देना है। स्पेस देने के बाद आपको अपने atm card के लास्ट के चार अक्षर डाल देने हैं। डालने के बाद आपको यहाँ पे इस नंबर पे भेज देना है। नंबर है five six seven six seven six. आपको इस नंबर पे भेजना है, अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर से ही ये एसएमएस भेजना है। ये एसएमएस भेजने के तुरंत उधर से एक कंफर्मेशन का मैसेज आएगा, उसमें लिखा होगा योर कार्ड इज ब्लॉकेड, यानी कि आपका atm card block हो चुका है। आप निश्चिंत रहें, आपके atm card का अब कोई गलत इस्तेमाल नहीं कर सकता है। अब आपको जब भी अपने atm card की ज़रूरत हो, आप जाके अपने बैंक से नया atm card अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना।